दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं।
दोस्त, हमारे इकोसिस्टम बैक ऑफिस में एक नया पॉपअप शो हो रहा है जो exciting update and new announcement से रिलेटेड है। हो सकता है कुछ बहुत बड़ा होने का आज हमारे बैक ऑफिस में कोई बड़ा एक्साइटिंग अपडेट हमें मिले, या यह सेकंड यूट्यूब कंटेस्ट से भी रिलेटेड हो सकता है। क्योंकि इसे मंडे से स्टार्ट होने को कहा गया था। इसके अलावा भी बहुत कुछ हो सकता है। अपने बैक ऑफिस पे नजर रखें, गुड न्यूज हमें कभी भी मिल सकते हैं। दोस्त, Onpassive में इतना सब कुछ होने, देखने और समझने के बावजूद भी बहुत सारे ऐसे founding members हैं जो हर पल सिर्फ ये जानने के लिए बेचैन रहते हैं कि O connect कब तक लॉन्च हो जाएगा, 97 डॉलर्स कब तक आ जाएंगे वैलेट में, पैकेज कब से शुरू हो जाएगा बाई करना, पे स्ट्रक्चर हमें कब से मिलेंगे, केवाईसी कब होगा हमारा, मोबाइल ऐप कब तक आ जाएंगे, नेक्स्ट कॉर्पोरेट वेबिनार कब तक होने के चांसेज हैं। ये सब कुछ ऐसे पॉइंट हैं जिसके बारे में सबसे अधिक जानने की उत्सुकता है founding members को। भाई उत्सुकता होनी भी चाहिए। इन्होंने काफी इन सब के लिए समय दिया है, यहां धैर्य रखा है, इंतजार किया है, ढेर सारी उम्मीदें हैं इससे। अब सबकी निगाहें इस बात पे टिकी हुई हैं कि एप्पल्स कब से आएंगे वैलेट में और हम उससे विड्रॉल कब से कर पाएंगे। कुछ इस तरह के क्वेश्चन बहुत सारे founding members के हैं और क्वेश्चन उनके जायज भी हैं, वे कहीं से भी गलत नहीं है। भाई जिस चीज के मिलने का वे काफी लंबे समय से इंतजार करते आ रहे हैं, जाहिर सी बात है वे सबसे अधिक उसी के बारे में सोचेंगे, उसी के बारे में बात करेंगे और क्वेश्चन भी करना होगा तो उसी के बारे में करेंगे। ऐसे बहुत सारे founding members हैं जो काफी बुरे हालातों से गुजर रहे हैं। कुछ तो बीमार भी हैं जो बेहतर इलाज ना हो पाने की वजह से जिंदगी और मौत से भी जूझ रहे हैं, और बेहतर इलाज तभी हो सकता है जब उसके लिए पर्याप्त पैसे हो पास में। अगर उसकी जिंदगी ही नहीं रही फिर क्या मतलब है उसके सपने पूरे हों या ना हों। इसका फायदा उसके सात पीढ़ियों तक मिलेगा, सही बात है, बट वो तो पैसों के अभाव में तड़पते हुए चला गया। सपने तो उसने देखे थे, इस कॉन्सेप्ट को उसने ज्वाइन किया था, लग्जरी लाइफ जिएंगे, फाइनेंशियल फ्रीडम मिलेगा, हजारों लोगों के हेल्प करेंगे, ऐसे ढेर सारे अनगिनत सपने होंगे उसके, हॉस्पिटल तक बनवाने के सपने होंगे उसके, और आज खुद के इलाज करा पाने में भी असमर्थ है। यह भी बात सही है कि इसके लिए Onpassive कहीं से भी जिम्मेदार नहीं है। हमने उसे फाउंडर पोजीशन के लिए सिर्फ आठ हजार रुपये पे किए हैं। उन आठ हजार रुपयों से किसी के बेहतर इलाज तो नहीं हो सकते। हाँ, अगर Onpassive से इनकम आ रहे होते तो संभव था, बट अभी तो कोई इनकम इससे मिल नहीं रहा। मुझे खुद कभी-कभी अजीब सा लगता है। एक तरफ हम कहते हैं कि सभी founding members फैमिली मेंबर्स हैं, पारिवारिक सदस्य हैं। मैं समझ नहीं पाता हूं आखिर वह किस बात का फैमिली मेंबर्स है जब उसके सुख दुख से, उसके जीने मरने से हमें कोई मतलब ही ना हो। कितने founding members बेचारे अपने सपने लिए इस दुनिया से विदा हो लिए, कितने founding members या लीडर्स उनके हाल समाचार लेने का प्रयास किए।
कितने लोग उनके फैमिली में जाके कुछ सांत्वना दिए, उनका हाल समाचार जाने या उनका कुछ हेल्प किए। एक तरफ हम ह्यूमैनिटी की, मानवता की बात करते हैं, मानव कल्याण की बात करते हैं, दूसरों के हेल्प की बात करते हैं, और दूसरी तरफ हमारे ही बीच का founding members, OnPassive family members बेहतर इलाज के बिना तड़प रहा हो तो बड़ी बड़ी बातें करने का क्या मतलब है। मैं इसके लिए ऑन पैसिव को कहीं से भी दोषी नहीं मान रहा, बट हमारे इंडियन लीडर्स चाहे होते तो बहुत हद तक इस तरह के समस्याओं से निपटा जा सकता था। हम इंडिया में 6 लाख के करीब founding members हैं, इसमें एक्टिव founding members चलिए मैं 2 लाख मान लेता हूं। अगर लीडर्स आगे आए होते, एक बना बनाया कम्युनिटी है हमारा, अगर हर किसी से सिर्फ महीने का 10-20 रुपये निकालने को बोल दिए होते तो हमारे पास हर महीने करीब 20 से 40 लाख रुपए के फंड जमा होते, यानी साल के करीब 2.5 करोड़ रुपए। इससे बहुत सारे जरूरतमंद founding members के बेहतर इलाज हो सकते थे या कुछ और के भी समस्याओं के समाधान हो सकते थे, बट ऐसा हो नहीं सका, जबकि यह संभव था। गरीब से गरीब founding members भी महीने में 10 रुपये तो दे ही सकता है, बट इसके लिए कोई आगे आए तब तो। आज अकेले हमारे इंडिया में पचासों सैकड़ों वेबिनार डेली होते हैं ऑन पैसिव के, सब में होड़ लगी है लीडर्स बनने की, अपनी पहचान बनाने की, बट इन सब जरूरी मुद्दों पर कभी किसी ने सोचने का, कुछ करने का प्रयास तक नहीं किया। हमेशा से हम बड़ा तो हम बड़ा इंडियन लीडरशिप में होते रहते हैं। किसी को हाईलाइट कर देना, किसी को डिमोरलाइज कर देना, यह आम बातें हैं। किसी को उठा देना है, किसे गिरा देना है, कुछ इस तरह के राजनीति भी होते हैं यहाँ। यह किसी से छुपा नहीं होगा, सभी जानते होंगे इन सब के बारे में। अगर इन सब की जगह हम सभी मिलजुल कर कुछ गरीब और लाचार टाइप के founding members के बारे में कुछ सोचे होते, उनके लिए कुछ किए होते, यह बहुत ही बड़ा सार्थक कदम होता ह्यूमैनिटी के लिए। मैंने अपने चैनल के माध्यम से कुछ founding members के हेल्प के लिए आवाज उठाया था, रिक्वेस्ट किया था। मैंने देखा लोग काफी जागरूक हैं किसी भी परिस्थिति में किसी के हेल्प करने के लिए। कुछ ऐसे भी founding members हैं जिन्होंने अकेले दस-दस हजार रुपये डोनेट किए। कुछ लोग 100, 50, 20, 10 भी किए हैं। गरीब से गरीब founding members भी 100, 50 या 10, 20 मदद कर दिया है, बट मजाल कि कोई इंडियन लीडर्स इसके लिए आगे आए या आवाज उठाएं या खुद से कुछ हेल्प करें। हाँ, एक कोई founding members है कविराज करके, शायद उन्हें किडनी का प्रॉब्लम था, इलाज के लिए 8-10 लाख के खर्चे थे, इसके लिए जस्सी जी आगे आए थे और उनका हेल्प भी हुआ था। दोस्त, ऑन पैसिव से रिलेटेड वीडियो बनाने वाला एक चैनल है सौर्य सिंह नाम से। वह प्रत्येक महीने हर एक founding member से सिर्फ 10 रुपये देने को कह रहे हैं, जिससे वैसे गरीब founding members का हेल्प हो सके जो बेहतर इलाज के बिना अपने फैमिली से दूर होते जा रहे हैं। उन्होंने वीडियो में बताया है कि मैं हर महीने लाइव आके सबके सामने बैंक स्टेटमेंट्स रखूंगा, कितना फंड आया और किससे हेल्प कितना किया गया। उनकी यह कदम हमें सराहनीय लगा। मैंने भी उनसे प्रोमिस किया प्रत्येक महीने खुद से ढाई हजार रुपये डोनेट करने का। दोस्त, किसी के हेल्प के लिए महीने का 10 रुपये निकालना कोई मुश्किल काम नहीं है, बट यही 10-10 रुपये अगर 1 लाख लोग हर महीने देते हैं तो प्रत्येक मंथ 10 लाख का फंड जमा होने लगेगा। इससे किसी भी गरीब और लाचार बेसहारा के मदद किए जा सकते हैं। और इससे बड़ा पुण्य का काम भी क्या होगा कि किसी की जिंदगी बचाने में हमारे कुछ भी पैसे तो गए।
हेल्प के लिए यह बहुत बड़ी बात होगी। कल के डेट में सभी founding members को फाइनेंशियल फ्रीडम होगी, बट आज बहुत सारे ऐसे founding members हैं जिन्हें मदद की सख्त जरूरत है। दोस्त, हमारे हर महीने सिर्फ दस रुपये, बीस रुपये या सौ पचास रुपये देते रहने से किसी की जिंदगी बच सकती है, किसी के बेहतर इलाज हो सकते हैं, किसी के हेल्प हो सकते हैं। हम कल ऑन पैसिव से आने वाले इनकम से हॉस्पिटल बनवाने की बात सोच रहे हैं। आज हमारी परिस्थिति नहीं है हॉस्पिटल खोलने की, बट महीने का अगर हम चाह दें तो दस बीस पचास सौ हेल्प तो कर ही सकते हैं। अगर आप चाहें तो सौर्य सिंह चैनल पे जाइए, उसमें उन्होंने अपना गूगल पे, फोन पे, पेटीएम नंबर दिए हैं, दस रुपये तो आप सेंड कर ही सकते हैं। और मैं इस बात की गारंटी देता हूं कि उनके पास हर एक चीज की पारदर्शिता होगी, कब कितना फंड आया और कितना किसे किस काम के लिए हेल्प किया गया। वे लाइव आके हर चीज को सामने रखेंगे। एक दो दिन पहले मुझे मैसेज मिला कि शायद छत्तीसगढ़ से है कोई अजय पांडे, जो founding members हैं ऑन पैसिव के, उन्हें हार्ट का प्रॉब्लम है और उन्हें किसी हॉस्पिटल के आईसीयू में भर्ती कराया गया है, ऑपरेशन होना है, बहुत अधिक पैसों की जरूरत है, उनका परिवार असमर्थ है पैसे जुटा पाने में। इस बारे में बहुत सारे लोग सोशल मीडिया के जरिए जान भी रहे हैं इस बात को, जिसे जैसा लग रहा है वह हेल्प भी कर रहा है, बट यह सिस्टमेटिक ढंग से किया गया हेल्प नहीं हुआ। इसमें यह भी हो सकता है कि किसी को जरूरत हो दस लाख के और उससे हेल्प मिले दस हजार का, तो उसका कुछ खास मतलब नहीं होगा। हालांकि कुछ इस तरह के प्रॉब्लम सिर्फ अजय पांडे जी के साथ ही नहीं है, बल्कि बहुतों के साथ हैं जिसके बारे में शायद हमें पता नहीं है। हालांकि कुछ इस तरह के प्रॉब्लम सिर्फ अजय पांडे जी के साथ नहीं है, बल्कि बहुतों के साथ है जिसके बारे में शायद हमें पता नहीं है। अगर एक सिस्टमेटिक ढंग से हर महीने छोटे-छोटे अमाउंट क्राउड फंडिंग के जरिए इकट्ठा हो तो इस तरह के मामले में किसी के पूरे सिस्टमेटिक ढंग से हेल्प हो सकते हैं। इसीलिए मैं बार-बार कहता हूं, अधिक नहीं, सिर्फ दस बीस रुपये निकालिए हर महीने, इससे आपका कुछ भी नहीं बिगड़ने वाला, लेकिन किसी और का जरूर बन जाएगा। मैं सभी इंडियन लीडर से भी रिक्वेस्ट करूंगा वे आगे आएं इन सब के लिए, लोगों को भी इसके लिए प्रेरित करें और खुद से भी जो भी बन सके हेल्प करें। अगर मेरी राय माने तो प्रत्येक दिन हम इन सब के लिए एक रुपये तो अलग निकाल ही सकते हैं। तीस दिन बाद तीस रुपये डोनेट कर देंगे, एक रुपये डेली निकालना बिल्कुल भी मुश्किल काम नहीं है दोस्त, बस आदत लगाने की बात है। और अभी से ही आदत रहेगा तो आगे चल के तो हमें बहुत बड़े लेवल पे हेल्प करने हैं लोगों के। उस वक्त हम किसी को समुद्र भी दे सकते हैं, बट आज किसी को जरूरत है सिर्फ एक गिलास पानी की। अगर किसी की एक गिलास पानी के बिना जान चली जाए तो उसके लिए समुद्र का क्या मतलब है दोस्त। आगे चलकर सभी founding members के क्षमता होंगे दूसरे जरूरतमंद के अकेले इलाज करा देने की, बट आज उन्हें खुद बेहतर इलाज की जरूरत है। ये काम हम सभी को मिलकर करने होंगे। समस्याएं कभी भी किसी को भी आ सकती हैं। अगर हमारे पास छोटे-छोटे फंड आते रहेंगे तो हम किसी के बड़े से बड़े हेल्प भी कर सकते हैं। हालांकि पूरा उम्मीद है कि ऑन पैसिव में इस महीने बहुत कुछ होना चाहिए, वो सब कुछ जिससे हमारे वैलेट में एप्पल आ सके। बैक ऑफिस से जुड़े रहें। नेक्स्ट कॉर्पोरेट वेबिनार के रिगार्डिंग न्यू पॉपअप कभी भी शो हो सकते हैं और मुझे पूरा यकीन है हमारा नेक्स्ट कॉर्पोरेट वेबिनार जो भी होगा उसमें वो सब कुछ क्लियर हो जाएगा जिसके हम इंतजार कर रहे हैं। दोस्त, अजय पांडे जी को जो लोग भी हेल्प करना चाहें कर सकते हैं, उनके जिंदगी का सवाल है। बट हर महीने 100, 50, 10, 20 जो भी हो डोनेट करने की हैबिट्स जरूर बनाएं ताकि अधिक से अधिक जरूरतमंद के सिस्टमेटिक ढंग से हेल्प किया जा सके। समय को कोई नहीं जानता दोस्त, किसी के साथ कभी भी कुछ भी हो सकता है। अगर हम पहले से सतर्क रहें तो कैसी भी चुनौतियों का सामना किया जा सकता है। बाद में लाखों लाखों हेल्प करते रहेंगे। अभी जरूरत है 10, 20, 50, 100 हर महीने हेल्प करने की आदत डालने की, डोनेट करने की आदत डालने की। दोस्त, जो भी founding members अजय पांडे जी का हेल्प करने को इच्छुक हों वे इस मोबाइल नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर है nine six six nine eight five five four eight nine, nine six six nine eight five five four eight nine.
आपके उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।